अब समय हो गया है कुछ विशेष जानकारियों को जानने का जो हम सभी के लिए डिजिटल कॉमर्स के पर्सपेक्टिव से जानना बेहद ज़रूरी है। अब बात करेंगे हम open network for digital commerce यानी ONDC की, और ONDC के विषय में आज हमारे साथ जानकारी साझा करने के लिए मौजूद है Devendra Damle ji, vice president at ONDC।
जी देवेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
देवेंद्र जी, आप ONDC में वाइस प्रेसिडेंट हैं पॉलिसी के।
हाँ।
आपसे सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि जब हम ONDC की बात करते हैं जो कि डिजिटल कॉमर्स के लिए एक ओपन नेटवर्क है, तो इस ओपन नेटवर्क की परिकल्पना कैसे हुई, कैसे इस इनिशिएटिव को लिया गया और क्या ऐसी ज़रूरत थी कि ओपन नेटवर्क एक डिजिटल कॉमर्स के लिए उसे एस्टैब्लिश करना पड़ा?
तो इसके लिए हम कुछ साल पीछे जाते हैं कोविड लॉकडाउन्स में।
हाँ जी।
तो लॉकडाउन्स में आपको याद ही होगा कि जो घर का सामान है या फिर कोई और शॉपिंग हो, पूरा ऑनलाइन चल रहा था, जो कि रेगुलर लाइफ में आप किसी लोकल स्टोर के पास जाके आप शॉपिंग करोगे। तो वो जो सप्लाई चेन डिसरप्शन हो गई थी, उससे जो छोटे उद्योग हैं उन पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट हुआ था। तो तब इसकी थिंकिंग शुरू हो गई थी कि कैसे ये जो डिमांड और सप्लाई के बीच में जो एक ब्रेक आ गया है उसको फिक्स किया जाए। ये था पहला पहलू इसका। दूसरा पहलू ये भी है कि अगर इसको थोड़ा सा बड़े पर्सपेक्टिव से देखें तो सिर्फ 6% अभी का जो इंडिया का बिजनेस है वो ऑनलाइन चलता है, बाकी ऑफलाइन है।
अच्छा।
वजह इस बात के कि सबके पास अभी मोबाइल फ़ोन होता है, स्मार्टफोन पेनिट्रेशन काफ़ी बढ़ गया है इंडिया में। तो गवर्नमेंट ने ये सोचा कि क्यों ये गैप क्यों है इतना, और जो अभी के ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स है ये क्यों नहीं पहुंच पाए हैं वो लघु उद्योगों के पास, जो जनरली डिमांड ये सेटिस्फाई करते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट ने सोचा कि शायद गवर्नमेंट को यहाँ पे अभी स्टेप इन करना चाहिए कुछ सोल्यूशन लाने के लिए, ताकि अगर फ्यूचर में कभी ऐसे डिसरप्शन आ जाता है उसको भी हैंडल वो भी हैंडल हो पाए, और जो अभी के छोटे उद्योग हैं उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिले अपने कस्टमर्स को रीच करने के लिए।
जी।
तो ये दो ऑब्जेक्टिव से ONDC की स्थापना हुई थी। उसके अभी पहले जो आइडिया था वो इवॉल्व होते गए है, उसके बारे में और बात कर लेंगे।
जी बिल्कुल।
जी, तो देखिए जो आपके साइट पे जो भी इस प्लेटफॉर्म पे जितने भी ये कस्टमर्स और आपके बायर्स है, सेलर्स है, इवन जो भी हमारे बाकी कस्टमर्स है, उनके आप प्रोटेक्शन को कैसे इंश्योर करते
बहुत अच्छा सवाल है और ये इनफैक्ट हमारा सबसे प्रायोरिटी कंसिडरेशन है। तो तीन इसमें एस्पेक्ट्स होते हैं। एक है कंज्यूमर प्रोटेक्शन,
हैं?
जी।
दूसरा होता है नॉन डिस्क्रिमिनेशन जिसे फेयरनेस नॉन डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं, और तीसरा है ट्रांसपेरेंसी। तो ये तीन चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप अगर एक मिनट के लिए प्लेटफॉर्म के बारे में सोचिए, कोई भी बड़ा प्लेटफॉर्म हो जिस पे कोई किसी बिजनेस ने अपने को लिस्ट करके रखा है, अगर उस बिजनेस को 10वें पेज पे वो प्लेटफॉर्म दिखाता है तो बिजनेस को पता नहीं होता है कि मैं 10वें पेज पे क्यों हूँ। मुझे अगर फर्स्ट पेज पे आना है, मुझे और कस्टमर्स लाने हैं, तो मुझे क्या करना चाहिए। ये उसमें वो पारदर्शिता जो चाहिए वो प्लेटफॉर्म में होती नहीं है, और वो प्लेटफॉर्म के लिए कोई कंपल्शन भी नहीं होता कि वो बिजनेस को बताए। तो इससे छोटे बिजनेसेस जो है वो बहुत ज़्यादा नेगेटिवली अफेक्ट होते हैं। तो हमने ONDC में पॉलिसी एक बनाई है क्लियरली कि कोई भी बायर एप्लीकेशन हो तो उसका जो सॉर्टिंग, मतलब कौन से पेज पे कौन कौन सा सेलर दिखेगा उसका लॉजिक, और अगर किसी सेलर को वो दिखाता नहीं है उसका लॉजिक क्या है, वो उसको पब्लिकली डिक्लेयर करना है।
जी।
और ये जो पैरामीटर्स होते हैं वो ONDC website पे सबके लिए एक्सेसिबल है, जिससे दो चीज़ें होती है, एक तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाती है और जो छोटे उद्योग हैं उनको पता चलता है कि अगर उनको 10वें पेज से फर्स्ट पेज पे आना है तो उनको क्या करना चाहिए।
ओके।
अच्छा देवेंद्र जी, यहाँ आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगी। जब हम इस ट्रांसपेरेंसी की बात कर रहे हैं, ये एक पॉलिसी है, राइट? तो ये policy across different buyer and seller apps same रहती है? आप इस चीज़ को सुनिश्चित करते हैं कि इस पॉलिसी को सभी बायर ऐप्स और सेलर ऐप्स फॉलो करें?
हाँ, सो हमारी पॉलिसी का मतलब ये होता है कि ये कॉन्ट्रैक्चुअल अंडरस्टैंडिंग होता है नेटवर्क पार्टिसिपेंट मतलब बायर ऐप और ONDC के बीच में। अगर कोई बायर ऐप इस पॉलिसी को फॉलो नहीं करता है तो हम उनके अगेंस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन ले सकते हैं।
अच्छा।
ओके।
तो उसका मतलब ये हो गया। तो कोई डिसिप्लिनरी एक्शन कई तरह के हो सकते हैं, लेकिन जब सबसे सिवियर है वो है नेटवर्क से निकाले जाना। तो अगर कोई बहुत ज़्यादा इसको वायलेट करता है तो वो नेटवर्क से निकाला भी जा सकता है।
तो यानी कि जैसे ही कोई बायर या कोई सेलर आपके नेटवर्क पे आना चाहता है तो सबसे पहले उन्हें इन पॉलिसीज को अग्री करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो इस नेटवर्क पर ऑनबोर्ड हो सकते हैं।
सही है।
जी।
और ये उनके खुद की क्या पैरामीटर्स है वो भी सबको पता होती है, ना कि सिर्फ नेटवर्क में जो लोग हैं।
जी जी।
तो आप भी ONDC website पे जाके देख सकते हैं कि जो बायर ऐप्स है उनके क्या क्या पॉलिसीज पैरामीटर्स है फिल्टरिंग
अच्छा, पॉलिसीज हैं।
तो ये जो आप बता रहे थे कि कोई अगर 10th page पे है तो उसे पता है कि उसे फर्स्ट पेज पे आने के लिए क्या करना है, तो क्या ये सभी को जो कस्टमर्स हैं उन्हें भी दिखता है?
सॉर्टिंग के लिए। एग्जैक्टली करेक्ट, क्योंकि वो दूसरा एस्पेक्ट है इसका कंज्यूमर प्रोटेक्शन, कि एज अ कंज्यूमर मुझे ONDC का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि आपको विकल्प ज़्यादा मिले। तो आपको अगर चॉइस बढ़ाना है कंज्यूमर के लिए तो उसको पता होना चाहिए कि मुझे जो प्लेटफॉर्म पहले पेज पे दिखा रहा है वो क्यों दिखा रहा है।
अच्छा,
अगर कुछ मेरे पसंद का कोई आइटम वो 10वें पेज पे जा रहा है, वो क्यों जा रहा है,
हाँ।
क्यों जा रहा है
तो उससे मुझे पता चलता है कि मुझे कैसे उसको सॉर्ट करना है, कैसे फिल्टर करना है कि मेरे जो पसंद का आइटम है या सेलर है वो मुझे दिख जाए और मैं उसी से ट्रांजैक्शंस करूँ।
वो पहले दिखा है।
अच्छा, इससे एक मन में प्रश्न और उठता है कि मान लीजिए जैसे कोई छोटे सेलर्स हैं या फिर कोई ऐसे सेलर्स हैं जो शायद दिल्ली, मुंबई या बड़े टियर 1 सिटीज़ में नहीं हैं, कहीं छोटे दूर दराज के इलाकों में हैं, जब वो ऑनबोर्डिंग करते हैं, जब वो ONDC के प्लेटफॉर्म पर आते हैं, और जैसा आपने कहा कि वो अपने आप को इस तरह से आगे कर सकते हैं कि वो फर्स्ट या सेकंड पेज पर आएँ, तो किस तरह से क्या ONDC भी उन्हें हेल्प करता है किसी तरह से कि उन्हें इन चीज़ों के बारे में बता सके गाइडलाइंस के अलावा?
हाँ, तो उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो पॉलिसी का एस्पेक्ट है और दूसरा है एजुकेशन का। क्योंकि ये जो रिमोट एरिया से सेलर्स आते हैं उनको एक तो पता भी नहीं होता है उतना, टेक्नोलॉजी के बारे में भी पता नहीं होता है और वो ई कॉमर्स के बारे में भी नहीं पता होता है।
जी बिल्कुल।
तो उसको उनकी मदद के लिए हमने एक तो एक हैंडबुक्स बनाए हैं काफ़ी सारे, और यूट्यूब पे वीडियोस भी होते हैं जिसमें उनको थोड़ा सा नॉलेज मिल जाए कि अगर उनको पढ़ना नहीं है, सिर्फ देख के जानकारी चाहिए, तो वो हो गया नॉलेज बिल्डिंग का एक एस्पेक्ट।
अच्छा अच्छा।
और पॉलिसी में हमने ये प्रोविज़न किया है कि कोई भी बायर ऐप हो वो सिलेक्टिवली सेलर्स के पास सर्च नहीं भेज सकता है। अगर मैं एज अ कस्टमर में मान लीजिए मैं सर्च करता हूँ साड़ी के लिए, तो वो बायर ऐप नहीं डिसाइड कर सकता कि वो किसको सर्च भेजेगा, वो सबके पास पहुंचना पड़ता है as a matter of policy.
अच्छा। ओके। अच्छा। जी जी।
तो कोई भी छोटे से छोटा जो साड़ी वीवर हो उसके पास 100% वो सर्च क्वेरी पहुंचेगी। तो ऐसे नहीं होगा कि उसको चांस भी नहीं मिले कभी।
हाँ हाँ, ये बहुत ज़रूरी है। तो किस तरह से आपके पर्सपेक्टिव से ONDC Bharat को और भारत के जो बिजनेस हैं उनको और सशक्त कर रहा है?
उनको
एक तो है कि छोटे जो बिजनेसेस थे जिनकी रीच पहले नहीं थी, जिनके पास कस्टमर्स और लाने की क्षमता भी नहीं थी, रिसोर्सेज भी नहीं थे, उनके लिए अभी एक ईजी एक मैकेनिज्म बन गया है कस्टमर्स के पास रीच करने के लिए। दूसरी बात यह है कि प्लेटफॉर्म लॉक इन जिसे कहते हैं कि कोई अगर छोटा वेंडर है वो बड़े प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ जाता है, प्लेटफॉर्म ने अपनी पॉलिसी बदल ली, फीस बदल ली, उनके पास अभी कोई चॉइस नहीं है, उनको या तो फीस देनी है या प्लेटफॉर्म से निकल जाना है और कस्टमर्स छोड़ जाने हैं। तो वो प्रॉब्लम अभी बची नहीं है, क्योंकि ONDC में किसी भी सेलर प्लेटफॉर्म से आप जुड़ जाओ, सब बायर प्लेटफॉर्म्स आपके साथ आपको डिस्कवर कर सकते हैं। तो अगर कोई seller platform as a small business आपको पसंद नहीं है तो आप स्विच कर सकते हो विदाउट लूजिंग कस्टमर्स। तो ये बहुत एडवांटेज है।
जी, तो जब आपने शुरुआत की होगी देवेंद्र जी, उस समय आपके पास तो बड़े सारे ऑप्शंस रहे होंगे कि आप एक क्लोज नेटवर्क पे भी जा सकते थे, एक ओपन नेटवर्क पे भी जा सकते थे। आपने ओपन नेटवर्क क्यों चूज किया, पहली बात, और दूसरी बात यह है कि आने वाले अगर और ओपन नेटवर्क्स आना चाहते हैं यहाँ पर भारत में, तो किस तरह से आप उनको हेल्प कर रहे हैं?
सो पहला सवाल पहले तो ओपन नेटवर्क क्यों किया था? तो एक्चुअली इस पर काफ़ी सारी चर्चा हुई थी, काफ़ी स्टडीज़ भी हुए थे कि प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए, नेटवर्क बनाना चाहिए या पूरा क्लोज नेटवर्क होना चाहिए, ओपन नेटवर्क होना चाहिए। तो एक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस इसका किया गया था कि किस चॉइस से कितना एक्सेस मिलेगा छोटे सेलर्स के लिए और कस्टमर्स के लिए, और गवर्नेंस जैसे बोलते हैं कि अगर पॉलिसी बनाए तो उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो पाएगा। तो उन दोनों को कंसिडर करते हुए डिसीजन ये लिया गया था कि ओपन नेटवर्क होगा, मतलब वो किसी को ना नहीं बोलेगा आने से जब तक वो पॉलिसीज फॉलो करता है, लेकिन एक सेंट्रल कोऑर्डिनेटर होगा जो पॉलिसी सेट करेगा और उसको एनफोर्स करेगा।
अब अगर कोई और नेटवर्क्स बनाना चाहता है तो उनके लिए हमने एक हैंडबुक पब्लिश किया है ONDC के वेबसाइट पे, जहां वो जाके देख सकते हैं कि कौन से चॉइसेस हमारे पास थे और हमने जो चॉइसेस किए थे वो क्यों किए थे, ताकि उनको अगर उनके कंसिडरेशंस कुछ और हो तो वो कोई और चॉइसेस ले सकते हैं।
अच्छा, हाँ, अच्छा, ले सके। Thank you Devendra जी कि आप यहाँ आए, हमारे साथ जुड़े और आपने इतनी सारी जानकारी हमारे साथ साझा की। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you.
Thank you so much.